दोस्तों वीडियो को चुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बाते बताना साओंगा जो कि हमारे लिए काफी ज्यदा इंपोर्टेंट है बात कुछ ऐसी है कि आप आज के इस वीडियो को लाइक करते हो, या फिर नहीं करते हो, शेयर करते हो, या फिर नहीं करते हो, कमेंट करते हो, नहीं करते हो, आप इस वीडियो को देखने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हो, या फिर नहीं करते हो, इससे मुझे को लोगों को value provide करते हैं हमारे जितने भी क्रिकेट के experience है बहुत चैयर करते हैं ताकि आप लोगों की game improve हो जके है जो हमने गलती करी है बहुत गलती आप ना करें तो इसलिए हर वीडियो में हम लोग अपना experience दिल खोलकर चैयर करते हैं तो आज हमारा request यह है आप में से 200 या 300 लोग हमारे वीडियो को देखते हो अब active viewer जो हो तो ऐसा में हम लोगों को मतलब 200 से 300 वीडियो मिल जाते हैं तुरन से बात कुछ ऐसी है कि हमें लगता कि YouTube हम लोगों को फूल गया है तो ऐसा है कि हमारे जो वीडियो से बोज़्द यादा से ज्यादा लोगों के आगे बोदिखाता ही ने जिसके ब्ड़र से जिसको हमारे वीडियो की ज़रूर अथे उन तक यह वीडियो पुह नहीं बाता तो इसलिए कर दो नमस्कार दोस्तो राइपात क्रिकेट स्पोर्च पर आपका स्वागत है तो आज आपका फाय आपको सिखाएगा फास बोलिंग करना A to Z एकडम कम्पलीट आपको बटने बला हो कि फास बोलिंग कैसे किया जाता है रानप कैसे डिशाइड करना परता है और कैसे आप अपने लिए एक बेटर रानप डिशाइड कर सकते हो तो पूरा जो प्रोसेज है मैं अपने एक्सपिरेंस के अडर पर आप लोगों को समझा होंगा मुझे उम्मीड है कि इस वीडियो को डेखने के बड़ तो आपको रनप के ऊपर फास बोलिंग के ऊपर कोई डूसरा वीडियो डेखने की जरूरत नहीं परेगी और आखिर में आप लोगों से एक ऐसा टीप्स भी शेयर करने बला हो जो कि टेनिस क्रिकेटर के लि तो मान लीजिए हम लोगों का बोलिंग क्रीज है और यह निशा ने तो बहुत से फाक्या कहा हम लोग एहां से बोल को डेलिवर करते हैं । तो रनप करेंगे इधर से हम लोग अपना रानप को डिसाइड करेंगे ठीक है यह होगा एक तरीका और जो दूस्तरा तरीका है बो किया है स्ताम के बराबर आजाता है बोलर और यहां से एक जाम लेता है और जो यहां पर पोच्छता है यहां पर निशान बनाते है और अपना रानप इस निशान से उसका बराबर चुरू होता है अगर इस जाम से वह आगे चला जाएगा उसकी बोल नौ बोल होगी दोस्तो स्पेशियली में उसको मतलब अपने अपवे नहीं आजमाता हो और उससे मेरे को अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता है तो में इडर से एक जंप लेता हो जार तक पहुंचता हो इधर से पहुंच जाता हो तो स्थाम के बराबर थुरा से आगे पहुंचता हो और इधर से ही अपना रनप को डिसाइड करता हो अब रनप कैसे डिसाइड करना है यह बतता हो ठीक है तो रनप अपको अपने कदमों से डिसाइड करना है ठीक है आप यहार नहीं नापना हो फिलियता है। कुछना करहाणा है तो में अपनीड़र क रणाब से शुराते हैं। दोस्ता है, जैसा करहा है। लेठों से 17 स्लक्राइब स प्रोपन कहीं जा़ना हो है। तो मेरा जो रानाब है मेरा से लेकर हें落 random य से के दोस्ता है। निशान बनाऊंगा ठीक है और मैंने 17 कदम क्यों लिया यह बतता हूँ बहुत चरह लोग मतलब 16 लेते है 12 लेते है तो मेरा खुद का यह परसेप्शन यह आफिट क्या है पटा नहीं तो मैं जो है अपना रनाप हमेशा ओड नमबर का लेता हो जो कदमु का है तो इससे मेरे को अच्छा रिदम मिलता है पहले में भी लेता था 12 कदमु का लेकिन वहां से मेरे को अच्छा रिदम नहीं मिलता था तो इसलिए मैंने तब से अपने रनाप को और नमबर पर फिक्स कर लिया है तो तब से मेरे को अच्छा रिजल्ट मिलता है ठीक है तो यह जो मैंने नि पर दो फ़न आपा अठाड़ समे आखेंगा वा घूर पर हाड सबनाँगा और आघरा शिकल करांगा जो हुआ चुरु करना है यानगग से ठेक को बहुत करना करना है तो मैं क्या करूंगा यहां से अपना रानप को लेफ्ट पेर से चुरू करूंगा तो यहां पर भी मैं आपको एक क्रेट क्रिक बता देना साओंगा कि जो राइटी बोलर है उसको अपना रणफ हमेशा लेट पेर से ही चुरू करना साइए यह भी किया है पता नहीं मेरा परसेप्शन है या फिर इससे अच्छा रिजल्ट मिलता है यह मेरे को ठीक से पता नहीं है लेकिन मैं जब राइट फ अब आपको बील्ट करते हो तो आपकी रानफ का भी स्मूड उटती है साथ चाथ आपको अच्छा रिदम मिलता है जिसकी बज़र से आप अपना जितना भी फोर्स ढालना चाहते हो बोल के पीसे उतना डाल पाते हो ठीक है तो चलो अब मैं आपको दो तीन चार बोल आपक करके दिखाता हूँ और गर्मी काफी बर गही है इसलिए पानी प्रोपर पिना अगर पानी नहीं पिते हो तो अपने बोडी में इंजरिया से के मसल्स में ठीक है और वैसे यह जो बोटल देख रहे हो हम लोगों की ब्रैंड शुरू हो गई है नीवली हमने अपना ब्रैंड लॉंच कर यह आर सिसके नाम से यह जो आप देख पा रहे हो यह टीशर्ट के साथ हम लोग इसे फ्री में दे रहे है तो निशे अपना अर्म को भी अच्छे से इस्तमाल करना है रन अप के दोरान तो जैसा कि मैंना आपको बटे आपको थूरा सा आगे के और छुके जाना है इस पकर से जाओगे तो आप हवा को चीरती हुई जाओगे जिसकी बज़से आपको मतलब हवा आगे से प्रेसर नहीं देगी आप स्मूथली फाग पाऊगे और इसके बार आपका हाठ बिलकूल अगर रुटेत करके भगते हो तो यह इस पकर के नहीं जाना साइगे ठीरा करके ठीक है यह इसी पकर से एक लाईन होती है तो उस लाइन को कभी भी यह कुर्श नहीं करनी साइगे यहाँ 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 तो बहुत सरे लोग बताता है कि आपको बिल्कुल एक लाइन में भागना साहिए एक रस्टी के बराबर तो इतना भी पोशिबूल नहीं है और इतना ज्यादा मतलब अगर लाइन के बराबर भागोगे तो आपके प्यर तक्रा जाओगे तो बहुत सरे लोगो के नौकनी का उसके बिस्से ही आपको भागना है तो उसके बाद ये भी ठ्यान रखो कि आपको जिग-जग करके ऐसा करके कभी ऐसा करके बिल्कुल साप की तरह भी नहीं भागना है और उसके बाद एक और इंपोर्टेंड है कि आपको पेर को पीसे इस पाखा से नहीं उठाना है जितन इस पकार से उठाओ ठीक है खुटनों को आगे किया उठाओ तो इसके लिए आप हाइनिस एक्षिजाज़स आता है बहुत चरह से हाइनिस कर सकतो और भी बहुत चरहे फितनिस के आप स्क्वाच लगा सकतो लंजस कर सकतो जिससे आपकी थाइमेज काफी स्ट्रेंड बरेगी और अब मंदलब प्रेंड दर्गी तभी तो भगपहों गहीं रहान इंप्रेंड एमटर्टेंट और प्रेंड हैं धौह 15 आप जितना ज्याएमगा रहा जहर हम बहुत है और लेत फूह संतरी नाप में अंप्रण के बातrement बंक दर्यूहित है ड़ितिल कर चूप कि ज ole मैं एगे की और होना चाहीए ना कि आपका हीजाम होना चाहीए तो जितना ज्यदा आप उपर के और जब करोगे उठना ही जब्चाच श्राइब कर ऊपर करोगे उठना ही यदा आपकी पेश भराएगी तो इसलिए जो जो जपर भॉатив केब वह चाहिए उनका मतलब पर वह स्लो हो जाता है तो इसलिए उनका पेस नहीं बन परता है और जो बोलर आगे की और जाम लेते हैं उनका पेस काफी जड़ा बढ़ते हैं और बोल को वह काफी कुछ कर पड़ते हैं तो मैं आपको अभी जाम करके दिखर दो तो आप जैसे बोल रन-ब में आये हो रन- हम जाम करना आकि परके र willst करेंगे तो आपकी पेस काफी घतेगी और जो मैंने को बताए कि आगे की ओर जाम इस पाइसर उता सरह हो है है यह भी नहीं कि आगे निकल जाओ नोबल भेको यह भी नहीं बटा रहा हो लेकिन बहुत सारे बॉलर किया गल्ची करता है पूरा कृष्ट अपना पेर लेकर ही नहीं आता है इस ताम के थोरा सा पीछे से डालते हैं उनके कारण भी उनका पेश काफी कम होता है अगर पूरा जांप लोगे तो आप निशान पे लेंड करोगे और उसके बाद जो आपकी लेंड रेपीच की भी थोड़ा सा कम हो जाता है जिनके करना आपकी ज्यरा पेश बर जाती है और उसके बाद इंपर्टन्ट है जब आप बोल को डेलिवेर कर रहे हो आपका जो बोडी वेड़ वो फ्रांट फुट में होना चाहिए सब्सक्राइब में अगर आप बोडी वेड लेके बोल को डेलिवर करते हो तो आपकी बैलैंस बना आपका नन बोलिंग आम यहाप फाल्ड उटाएं और उसके बाद जैसे आप दोनों आटको फाल्डड़ते हो बढ़ जाएगी ऐसे ही आपको अपना रन-ाप को डिसाइड करना परता है और अंदमीस में यहीं शिखाया जाता है और उसके बाद आप जैसे जैसे बोलिंग करते जैता हो अपने आपसे तक मुशन तु deposit शीजे सीखते रहते हो हर दिन आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है कि ऐसे काम, नहीं करता तो ऐसे वैसे आपकी गेبة इंप्रूफ वोती जाटिक है मैं compose खेलने के बाद और प्रैक्टिस करने के बाद थीक तो अचलिए अब मैं आपको तेनिस क्रिकेट के लिए तरीका बता दाओ कि आपको अपना रणअप कैसे डिसाइद करना है तो उन लोगों के लिए यहाँ से एक जाम्प लेना पड़ता है निशान से और जहां तक पहुंचता है यहाँ से मतलब ऐसा ही फाग के देखना है य उदर से ही आपकी रणप शुरू होगे अगर ऐसा करोगे तो आपकी रिदम बनेगी दोस्तों यही थे कुछ बेसिक से मेरे एक्स्पिरेंस है जो मैंने आपसे श्यार करी है बोट दिनों से सोच रहा था कि इसके वपर वीडियो बनाओ लेकिन नहीं बना रहा था क्योंकि पता ही रिजन मने आपको पहले भी बटाए कि आप लोगों का उतना रेस्पन्स नहीं मिल रहा है इसलिए जो मैंने आपको बटाए कि वीडियो को तीन से ज्यादा बार देखो पूरा देखो नहीं रखते हो चला के रखते हो चला के रखो बस यह एक्सपेरिमेंट करके देखो यूट्यूब पे हमारे लिए आप अगर हमारी यह ठोड़े से मदत करोगे जो 200 लोग देखते हो या फिर 300 लोग देखते हो तो हम लोग भी नहीं मिलता हूँ आप से इसके नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए स्टेंस पर हैं इंप्रूव यूर्शेल्फ एंड एंजोई और गेम